Hello friends, welcome to ZONE TECH digital. देखिए, आज की इस वीडियो में हम house drainage system को डिस्कस करने वाले हैं। इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से और daily use point of view से अगर देखा जाए तो ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। और एग्जाम ओरिएंटेशन की बात करें तो आजकल ऐसा ट्रेंड है कि Environment Engineering से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एक दो क्वेश्चन कहीं ना कहीं house drainage system से भी पूछ लिया जाता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो आज का जो वीडियो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके daily use, engineering point of view और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इस वीडियो के साथ बने रहिए, क्योंकि आज इस वीडियो में हम कंप्लीटली इसको डिस्कस करने वाले हैं कि house drainage system होता क्या है, उसके क्या-क्या Components हैं, उनके क्या-क्या फंक्शंस हैं, वो किस तरह से काम करते हैं, कौन-कौन से टेस्ट हैं जो house drainage system को हम चेक करने के लिए यूज़ करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि what is the house drainage system, किस तरह से काम करता है। तो house drainage system जो है it is a कह सकते हैं कि एक पूरा कंप्लीट सिस्टम है जिसमें पाइप्स होते हैं, ट्रैप्स होते हैं, Sanitary Fittings होती हैं। तो Sanitary Fittings के जरिए किसी बिल्डिंग से हम जो वेस्ट वाटर ओरिजिनेट होता है पहले उसको कलेक्ट करते हैं। कलेक्ट करने के बाद में पाइप्स के थ्रू हम या तो इसको किसी पब्लिक सीवर से कनेक्ट करेंगे या फिर जो इंडिविजुअल हाउस का जो सेप्टिक टैंक है उससे हम इसको कनेक्ट करेंगे। तो ओवरऑल देखा जाए तो सीवेज या वेस्ट वाटर को कलेक्ट करने के लिए और उसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए जो सिस्टम आपने प्रोवाइड किया है बिल्डिंग में, उसको हम क्या बोलेंगे यहाँ पर house drainage system. तो ओवरऑल जैसा कि आपको इस बिल्डिंग में दिखाई दे रहा है कि मान के चलिए ये एक पब्लिक सीवर है। अब इस पब्लिक सीवर से आपको जो भी वेस्ट वाटर यहाँ से इस बिल्डिंग से ओरिजिनेट हो रहा है इस पब्लिक सीवर में आपको ट्रांसफर करना है। तो इसको ट्रांसफर करने के लिए पहले इस वेस्ट को आपको इस बिल्डिंग में कलेक्ट करना पड़ेगा। तो पहले कलेक्शन के लिए आपको यहाँ पर यूनिट्स प्रोवाइड करनी होंगी, Sanitary Fittings प्रोवाइड करनी होंगी। तो कहाँ कहाँ से वेस्ट ओरिजिनेट हो सकता है पहले हम उसकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो किचन, बाथरूम और वाटर क्लोजेट जो है उनसे वेस्ट ओरिजिनेट होता है, ठीक है। उसी के साथ साथ आप जब फ्लोर्स वगैरह की क्लीनिंग करते हैं तो वहां से वेस्ट ओरिजिनेट होता है। रेन वाटर जो है एक तरह से वेस्ट वाटर ही है, उसको भी आपको कलेक्ट करना होगा। तो यहाँ डिफरेंट तरीके से, डिफरेंट डिफरेंट वेज से जो है वेस्ट वाटर ओरिजिनेट हो रहा है, ठीक है। तो बेसिकली हमने पहले इन जो जहाँ जहाँ से वेस्ट ओरिजिनेट हुआ है, जैसे किचन से वेस्ट ओरिजिनेट हुआ है, किचन में जो सिंक वगैरह है वहाँ पर आप यूटेंसिल्स को वॉश करोगे तो वहाँ से जो ओरिजिनेट हो रहा है उसके लिए आपने सिंक प्रोवाइड कर दिया है। बाथरूम्स वगैरह में आपको हाथ धोने के लिए, नहाने के लिए आपने बाथ टब्स यूज़ किए हैं, वॉश बेसिन्स यूज़ किए हैं, तो ये सारी कलेक्टिंग कलेक्शन डिवाइस हैं। इसी तरीके से आप वाटर क्लोजेट की बात करोगे, जो यहाँ पर वाटर क्लोजेट्स हैं उनमें ह्यूमन एक्सक्रीटा और वाटर का एक मिक्सचर जाएगा फ्लो के, तो वो भी एक कलेक्शन डिवाइस है। तो these sanitary equipments जो हैं ये क्या हैं, ये एक तरह की कलेक्टिंग डिवाइसेस है जो वेस्ट को कलेक्ट करने में आपकी हेल्प करेंगी। और उसके बाद में कुछ पाइप्स के थ्रू हम इस वेस्ट को आगे चलकर फॉरवर्ड कर देते हैं और किससे कनेक्ट कर देते हैं, जो पब्लिक सीवर है और या फिर जो इंडिविजुअल हाउस का जो सेप्टिक टैंक है उससे कनेक्ट कर देंगे। तो अगर डेफिनेशन की बात की जाए तो what is the house drainage system? What is house drainage system? The arrangement provided in a house or building for collecting and transporting the waste water through the drain pipes, through the drain pipes or conduits to join either a public sewer or a domestic septic tank is termed is termed as house drainage or building drainage system. Clear? तो बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है, इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं है कि Drainage System क्या होता है, बस उसके कंपोनेंट्स जो हैं उन कंपोनेंट्स पे फोकस करना है कि कंपोनेंट्स किस तरह से काम करते हैं और क्यों प्रोवाइड किए जाते हैं। ठीक है, तो अगर हम कंपोनेंट्स की बात करें तो House Drainage System में जो मेन कंपोनेंट्स हैं वो हैं पहली बात पाइप्स, उसके बाद ट्रैप्स एंड Sanitary Fittings. तो जैसा कि आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है, यहाँ पर एक सैनिटरी फिटिंग लगी हुई है, जैसे एक वाटर क्लोजेट लगा हुआ है, एक यहाँ पर वॉश बेसिन लगा हुआ है। अब ये जो Sanitary Fittings हैं ये वेस्ट को कलेक्ट करेंगी। ये क्या करेंगी, वेस्ट को कलेक्ट करेंगी और वेस्ट को कलेक्ट करने के बाद में यहाँ पाइप्स से इनको क्या किया जाएगा, ट्रांसपोर्ट किया जाएगा और पब्लिक सीवर या इंडिविजुअल हाउस सेप्टिक टैंक से इसको कनेक्ट कर दिया जाएगा। अब देखिए क्या होता है, पब्लिक सीवर और सेप्टिक टैंक की अगर हम बात करें तो एनारोबिक कंडीशंस सेटअप रहती है वहां पर और फाउल गैसेस रिलीज होती हैं। फाउल गैसेस जो रिलीज होंगी, अब ऑब्वियसली बात है कि यहाँ पर जो गैसेस हैं लाइट वेटेड होती हैं, उनका बैकफ्लो होगा। आपने जिस सीवर से इसको कनेक्ट किया है या जिस टैंक से इसको कनेक्ट किया है इस पाइप को, तो वहां से जो गैसेज हैं, फाउल गैसेज जो मीथेन ओरिजिनेट होती है, मीथेन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, S two S hydrogen sulphide है, ये गैसेज, इन गैसेज का बैकफ्लो होगा और बैकफ्लो होगा तो ये कोशिश करेंगे कि घर में एंट्री करें। इनका बैकफ्लो होगा तो जहां से इनको पैसेज मिलेगा वहां से ये बाहर निकलने की कोशिश करेंगे। अगर आपने किसी तरह का ये जो जितने भी इक्विपमेंट्स आपने यूज कर रखे हैं, Sanitary Fittings आपने जितने भी यूज कर रखी हैं, अगर आपने किसी भी तरह का यहाँ कोई सील प्रोवाइड नहीं किया इन गैसेस को ट्रैप करने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए, इनके बैकफ्लो को रोकने के लिए अगर आपने किसी भी तरह का यहाँ पर कोई डिवाइस नहीं लगाया तो ये गैसेज जो हैं घर में क्या कर जाएंगी, एंट्री कर जाएंगी और वहां से फिर पॉल्यूशन होने लग जाएगा घर में। तो इसलिए एंट्री ऑफ फॉल गैसेज को रोकने के लिए इन Sanitary Fittings को हम हमेशा जो पाइप्स हैं उनके साथ कनेक्ट करने के लिए पहले एक इंटरमीडिएट डिवाइस लगाते हैं जिसको हम बोलते हैं ट्रैप। क्या बोलते हैं उसको हम, ट्रैप। तो यहाँ पर जो आपके बेंट पाइप्स नजर आ रहे हैं, इस तरह के घुमे हुए पाइप्स नजर आ रहे हैं, इनको हम बोलेंगे ट्रैप्स। जैसे यहाँ पर भी लगा हुआ है, यहाँ पर एक कोई Sanitary Fittings लगी हुई है और उसमें यहाँ पर ट्रैप लगा हुआ है। तो ये ट्रैप्स जो हैं ये एंट्री ऑफ फॉल गैसेस को रोकती हैं कि किसी भी तरीके से घर में इन फॉल गैसेस की एंट्री ना हो पाए। क्लियर? तो ये बेसिक तीन कंपोनेंट्स हैं House Drainage System के। अब हम बात करते हैं एक एक करके कि ये किस किस तरह के होते हैं या इनका फंक्शन क्या होता है। तो पाइप्स, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे पाइप्स के बारे में। तो देखिए पाइप्स, पाइप्स जो हैं एक House Drainage System में अलग-अलग तरह के डिस्चार्ज को कलेक्ट करने के लिए अलग-अलग तरह के पाइप्स यूज किए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर जो डिस्चार्ज है वो कहाँ कहाँ से ओरिजिनेट हो रहा है उसके बारे में भी थोड़ी देर पहले ही डिस्कस किया था कि किचन, बाथरूम्स और जो, अ, वाटर क्लोजेट्स हैं उनसे, अ, डिस्चार्ज ओरिजिनेट हो रहा है, रेन वाटर है। तो बेसिकली किचन और बाथरूम से जो ओरिजिनेट हो रहा है उसको कलेक्ट करने के लिए, उसको कलेक्ट करने के लिए, या फिर आप फ्लोरिंग को क्लीन कर रहे हैं, फ्लोर को क्लीन कर रहे हैं तो उससे भी जो वेस्ट वाटर ओरिजिनेट हो रहा है, इस डिस्चार्ज को कलेक्ट करने के लिए हम वेस्ट पाइप यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? वेस्ट पाइप यूज करते हैं। हमने ह्यूमन एक्सक्रीटा को अभी इसमें इंक्लूड नहीं किया है। जो ह्यूमन एक्सक्रीटा है, वाटर क्लोजेट जो है जहां से ह्यूमन एक्सक्रीटा का डिस्चार्ज ओरिजिनेट हो रहा है उसको अभी इसमें इंक्लूड नहीं किया है। तो वेस्ट पाइप वो पाइप है जो केवल केवल सलेज को, सलेज को, सलेज को कलेक्ट करते हैं, सलेज को कैरी करते हैं। सलेज एक्चुअली क्या है? Sludge is the waste water which is originating from the bathrooms, kitchens, ठीक है, फ्रॉम बाथरूम्स एंड किचन। जबकि जो सीवेज है, एक तरह से हम कहें कि सेप्टिक सीवेज जो है, और या फिर आप बोल सकते हैं कि जो डिस्चार्ज फ्रॉम वाटर क्लोजेट है, उस सीवेज को कलेक्ट करने के लिए हम स्पेशली एक पाइप डिजाइन करते हैं या पाइप लगाते हैं, उसका नाम होता है सॉइल पाइप। तो किचन और बाथरूम से या फ्लोरिंग की जो क्लीनिंग है उस डिस्चार्ज को कैरी करने के लिए हमने वेस्ट पाइप लगाया, जबकि ह्यूमन एक्सक्रीटा डिस्चार्ज को कलेक्ट करने के लिए बिल्डिंग में हमने House Drainage System में सॉइल पाइप लगाया। उसी तरीके से रेन वाटर को कलेक्ट करने के लिए रेन पाइप लगाते हैं। अब यहाँ पर जो सिस्टम है, House Drainage System है, इसके वेंटिलेशन के लिए भी हम वेंट पाइप लगाते हैं। एक्चुअली क्या होता है कि जो गैसेस फ्लो होती हैं उनको हम एक ओपन पाइप से, यहाँ पर इनको जितने भी पाइप्स आप कनेक्ट करेंगे उनको ओपन पाइप से यहाँ पर क्या करेंगे, हम एटमॉस्फेयर में एंड टॉप पर इसको ओपन कर देते हैं। समझने के लिए एक बार देखेंगे। फॉर एग्जाम्पल कि ये कोई Sanitary Fittings है, ठीक है, और यहाँ से फॉर एग्जाम्पल हम मान लेते हैं कि ये क्या है, वाटर क्लोजेट है, यहाँ से ह्यूमन एक्सक्रीटा का डिस्चार्ज ओरिजिनेट हो रहा है। उसको कलेक्ट करने के लिए हमने पहले ट्रैप लगाया, ट्रैप लगाने के बाद में इसको हमने कनेक्ट कर दिया किसी सॉइल पाइप से। अब सॉइल पाइप ऑब्वियसली इसको कहाँ लेके जाएगा, इसको, अ, पब्लिक सीवर से कनेक्ट करेगा या सेप्टिक टैंक से कनेक्ट करेगा। फॉर एग्जाम्पल ये एक पब्लिक सीवर है और उससे कनेक्ट किया। तो इस सिस्टम के वेंटिलेशन के लिए हम यहाँ पर एक ऐसा पाइप, स्टैंड पाइप लगा देते हैं जो कि टॉप पर ओपन रहता है। कहां पर ओपन रहेगा? टॉप पर ओपन रहेगा, जिससे कोई भी फाउल गैसेज अगर रिलीज होती हैं तो इनके थ्रू वो कहां चली जाए, एटमॉस्फेयर में रिलीज हो जाए टॉप पर, ठीक है, किसी भी तरीके का। तो यहाँ ये जो पाइप लगाया है आपने, वर्टिकल स्टैंड पाइप जो लगाया है, इसको हम बोलते हैं एयर वेंट पाइप, ठीक है। दूसरी बात, ट्रैप्स में वाटर सील को मेंटेन करने के लिए, उसको प्रिजर्व करने के लिए हम एंटी सिफोनिक टाइप भी पाइप्स यूज करते हैं। तो हमने कई तरह के पाइप के बारे में डिस्कस किया, waste pipe, soil pipe, air vent pipe, rain rain water pipe और एंटी सिफन टाइप, ठीक है। तो चलिए एक एक डेफिनेशन देख लेते हैं एक बार। Soil pipe, a soil pipe is a pipe through which human excreta flows. बस इतना ही क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि सॉइल पाइप क्या होता है, क्या इसमें ह्यूमन एक्सक्रीटा को फ्लो करवाया जाता है, नहीं करवाया जाता है, उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि यहाँ पर सॉइल पाइप में ह्यूमन एक्सक्रीटा को फ्लो करवाया जाता है। उसी तरीके से waste pipe, it is a pipe which carries only the liquid waste, it does not carry human excreta. ये ह्यूमन एक्सक्रीटा को कैरी नहीं करता। इसके अलावा जो भी लिक्विड वेस्ट ओरिजिनेट हो रहा है अलग अलग एक्टिविटीज से, जो फूडिंग एक्टिविटीज हैं, किचन से जो ओरिजिनेट हो रहा है, वॉशिंग एंड बाथिंग एक्टिविटीज है, बाथरूम से जो ओरिजिनेट हो रहा है, फ्लोरिंग की क्लीनिंग से जो ओरिजिनेट हो रहा है, उन सबको उस लिक्विड वेस्ट को कैरी करने के लिए हम यहाँ पर वेस्ट पाइप यूज करते हैं। Clear? Now vent pipe, it is provide it provides for the ventilation of the system which is open at top and bottom of the facilitate exit to the foul gases of foul gases. ठीक है, तो फॉल गैसेस को बाहर करने के लिए हम इसको टॉप पर क्या करते हैं, ओपन करते हैं। वर्टिकल वेंट पाइप्स होते हैं जिनसे कि जो फाउल गैसेज है वो एटमॉस्फेयर में रिलीज हो जाएंगी और सिस्टम जो है वेंटिलेटेड रहेगा। Now rain water pipe, what is the rain water pipe? Rain water को कलेक्ट करने के लिए it is a pipe which carries only the rain water. ठीक है, रेन वाटर भी एक क्या है, वेस्ट वाटर ही है, और इसको कैरी करने के लिए स्पेशली House Drainage System में हम रेन वाटर प्रोवाइड्स करते हैं। ठीक है, now anti siphon type pipe, it is pipe which is installed in the house drainage to preserve the water seal of traps. Traps की वाटर सील को प्रिजर्व करने के लिए, उनको मेंटेन करने के लिए हम anti siphon type pipe use करते हैं। तो these are the pipes. Directly question पूछा जा सकता है, छोटी सी डेफिनेशंस हैं, छोटी छोटी डेफिनेशंस हैं, समझने में इतनी कॉम्प्लिकेशन नहीं होनी चाहिए, बट उनका इंट्रोडक्शन आपको पता होना चाहिए कि इन पाइप का यूज क्या है, क्यों यूज, क्यों लगाया जा रहा है। ठीक है, चलिए तो नेक्स्ट कंपोनेंट के बारे में बात करेंगे, दैट इज ट्रैप्स. ट्रैप्स, तो ट्रैप्स के बारे में मैंने थोड़ा बहुत तो डिस्कस कर ही लिया आपके साथ में कि ट्रैप्स क्या होते हैं। Traps are the fittings, devices which prevents the entry of foul gases in the building. ठीक है, तो जितनी भी फॉल गैसेज बन रही हैं उनकी उनकी एंट्री को रोकने के लिए, उनके बैकफ्लो को रोकने के लिए हम Sanitary Fittings और पाइप, जो House Drainage System के जो पाइप्स हैं उनके बीच में एक डिवाइस लगाई जाएगी, उनका इंटरकनेक्ट इंटरमीडिएट एक कनेक्शन बनाया जाएगा और इंटरमीडिएट जो कनेक्शन है वो किससे बनाया जाएगा, ट्रैप से बनाया जाएगा। पहले ट्रैप लगाया जाएगा, तो ये ट्रैप जो है ये फॉल गैसेस को रिलीज एंट्री को रोक देगा। ठीक है, बेसिकली इनको क्लासिफाइड किया जाता है पर्पज के बेस पर, फंक्शन के बेस पर, सब बेसिकली। ठीक है, मेनली इसको हम इसके शेप और इसके फंक्शन के बेस पर हम इसको क्लासिफाइड करते हैं। तो अभी आगे डिस्कस करेंगे। A trap is a depressed or bent fitting which when provided in drainage system always remains full of water. ठीक है, always remains full of water. ये जो स्टेटमेंट है remains full of water, ये वाटर सील की तरह काम करता है। वाटर सील, जैसे मान के चलिए ये एक पाइप है, बेंट पाइप है, वेंट फिटिंग है, तो ये वेंट फिटिंग जो है हमेशा एक पर्टिकुलर लेवल तक, एक पर्टिकुलर लेवल तक पानी से भरी रहती है, और जब ये पानी से भरा है तो ये क्या करेगा, ये फॉल गैसेस की एंट्री को रोक देगा, एक वाटर सील की तरह काम करेगा। ठीक है, thus maintain a water seal, इसको हम क्या बोलेंगे, एक वाटर सील बोल सकते हैं। It prevents the passage of foul air और gases through it, through it allow the sewage और waste water to flow through it. ठीक है, ये वेस्ट जो भी सीवेज हम डिस्चार्ज करेंगे उसको तो अलाउ कर देगा, जैसे ही अलाउ करेगा, जैसे ही यहाँ से फ्लश होगा ये सीवेज, उसके बाद में फिर से यहाँ वाटर सील मेंटेन हो जाएगी। और इस जो फिटिंग है, इस फिटिंग को हम बोलते हैं trap. Now greater the depth of water seal more effective is the trap. जितना ज्यादा यहाँ पर हम डेप्थ रखेंगे वाटर सील की, हमारे लिए उतना ही ज्यादा अच्छा होगा कि ये फाउल गैसेस को क्या कर लेगा, ट्रैप करेगा। ठीक है, तो जितना ज़्यादा हम डेप्थ रखेंगे उतना ही ज़्यादा हमारे लिए बेनिफिशियल रहेगा, ये उतना ही कारगर होगा एंट्री ऑफ फॉल गैसेस को रोकने के लिए। Now the depth of water seal varies from 25 mm to 75 mm। तो जो डेप्थ है वाटर सील की वो 25 mm से 75 mm तक क्या करती है, वेरी करती है। अब हम समझते हैं कि ये कितने तरह का होता है। Now classification of trap बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, traps are classified according to the shape and according to the function और यूज। ठीक है, शेप के according P trap, Q trap और एस ट्रैप, ये तीन तरह का होगा। और यूज के अकॉर्डिंग के स्पेशली किस जगह पे कौन सा ट्रैप यूज करना है उसके लिए फ्लो ट्रैप है जिसको हम नानी ट्रैप भी बोलते हैं, गली ट्रैप है, इंटरसेप्टिंग ट्रैप है और ग्रीस ट्रैप्स है। ठीक है, तो यूज के अकॉर्डिंग ये चार तरह के क्या हो गए यहाँ पर ट्रैप्स हो गए। तो एक एक करके चलिए इनको डिस्कस करते हैं। Now According to the shape, according to the shape, based on shape, ये ट्रैप्स जो नजर आ रहे हैं, देखिए ट्रैप्स में क्या है कि यहाँ पर दो लेग हैं इसके, जैसे एक तो जहाँ से सीवेज एंट्री करेगा और एक जहाँ से सीवेज जो है एग्जिट करेगा, ये ट्रैप है। अब ठीक है, यहाँ से ये एक कंप्लीट यहाँ कनेक्ट कर किया हुआ है और यहाँ पे कनेक्ट किया हुआ है, तो यहाँ से सीवेज इसमें एंट्री करेगा और यहाँ से सीवेज इसमें एग्जिट करेगा, तो इसकी दो लेग हो गई हैं, एक लेग तो ये वर्टिकल लेग है और एक ये इस तरह की हॉरिजॉन्टल लेग हो गई। ये जो ट्रैप है इसको हम बोलते हैं पी ट्रैप। क्या बोलते हैं इसको हम? पी ट्रैप, क्योंकि अगर आप इसके शेप को देखोगे तो ये लेटर पी की तरह नजर आ रहा है आपको, लेटर पी की तरह नजर आ रहा है, ठीक है, ये पी लेटर की तरह नजर आ रहा है। और यहां पर जो लेग है इनके बीच का जो एंगल है, आपसे पूछा जा सकता है कि पी ट्रैप में लेग्स के बीच का एंगल जो है वो कितना होता है, तो यहां पर पी ट्रैप में आप देखोगे जो लेग है उसके बीच में इस लेग और इस लेग के बीच में जो एंगल बना हुआ है वो 90 डिग्री है। तो पी ट्रैप में लेग्स के बीच का एंगल जो है वो 90 डिग्री होता है और ये वाटर सील इसमें मेंटेन की हुई है। उसी तरीके से क्यू ट्रैप की अगर हम बात करें, क्यू ट्रैप की बात करें तो ये यहां पर, यहां पर जो एक लेग है, एंट्री लेग जो है या इनलेट लेग जो है आउटलेट लेग से एक एंगल पर मीट करती है। यहां पर कोई पर्टिकुलर एंगल नहीं है, बस यहां 90 डिग्री नहीं है और 0 डिग्री नहीं है, उस एंगल के 0 से लेकर 90 डिग्री के बीच में यहां पर ये क्या करेंगे, यहां पर दोनों लेग्स के बीच में एंगल बनेगा। इसी तरीके से एस ट्रैक की बात की जाए तो इनलेट लेग और आउटलेट लेग के बीच में जो एंगल बन रहा है वो देखोगे आप तो दोनों ही पैरेलल बनी हुई है। यहाँ पर कैसी बन रही है, यहाँ पर पैरेलल। तो इसमें 90 डिग्री एंगल बना हुआ है, इसमें 0 डिग्री, और क्यू ट्रैप में यहां पर आप देखोगे तो क्यू ट्रैप में जो एंगल बना हुआ है दोनों लेग के बीच में वो 0 से लेके 90 डिग्री के बीच में है, एग्जैक्ट 0 भी नहीं है, एग्जैक्ट 90 भी नहीं है, ठीक है। तो this is the based on shape, और आपको पहचानना होगा कि कौन सा ये ट्रैप है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है डायग्राम बना के कि भाई ये किस तरह का ट्रैप है। तो लेग के बीच में अगर 90 डिग्री एंगल बन रहा है तो वो पी ट्रैप हो जाएगा, 0 डिग्री है तो एस ट्रैप, और अगर <coughs> इस तरह का कोई है 0 से 90 के बीच में कोई एंगल बन रहा है तो उसको हम कह सकते हैं क्यू ट्रैप होगा। Clear? Now based on function, बहुत इंपॉर्टेंट है, बेस्ड ऑन फंक्शन। फ्लोर और नानी ट्रैप, फ्लोर और नानी ट्रैप पहले पढ़ लेते हैं एक बार। देखिए, a floor trap commonly as nani trap is used to collect wash water from floors, kitchen and bathrooms. तो हम कह सकते हैं एक तरह से स्लज जो सलेज है, सलेज को कलेक्ट करने के लिए इस ट्रैप का यूज किया जा रहा है। तो जनरली आपने देखा होगा कई बार घरों में कॉर्नर में इस तरह का एक जाली का, यहाँ पर एक कॉर्नर में ग्रेटिंग वाला एक ओपनिंग बना होता है, तो वो वही ट्रैप है, ठीक है। इसको हम बोलेंगे फ्लोर ट्रैप या नानी trap. It is made up, it is made with a grating at a top to stop the entry of matter of big sizes. ये जो ग्रेटिंग बनी हुई है, छन्नी जो बनी हुई है, ये एक्चुअली किसी भी बड़ी साइज की इम्प्योरिटी को इसमें गिरने से रोकती है, अदरवाइज ये क्या हो जाएगा, चौक हो जाएगा। तो <coughs> किचन्स, बाथरूम्स और फ्लोर जो डिस्चार्ज है उसको कलेक्ट करने के लिए, उसको कलेक्ट करने के लिए यहाँ पर हम कौन सा ट्रैप यूज करेंगे, फ्लोर या नानी ट्रैप। इसी तरीके से नेक्स्ट देखिए गली ट्रैप, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए बिल्डिंग्स में कई, हर रूम में आपको एक नानी ट्रैप लगाना पड़ेगा, एक फ्लोर ट्रैप लगाना पड़ेगा आपको किचन में। तो ओवरऑल अगर हम लेआउट देखें एक बार, तो अगर ये लेआउट है, फॉर एग्जांपल मैं एक रफ डायग्राम बना रहा हूं, मान के चलिए यहां पर इस तरह का एक मैंने ये नक्शा बनाया है और ठीक है, ये नक्शा कुछ इस तरह का है। ये ओपन एरिया है, this is the open area, ठीक है, बैकयार्ड ओपन एरिया। यहाँ दो बाथरूम्स हैं, एक बाथरूम है ये बाथरूम बी बी, यहाँ किचन है, ये हॉल है, मान के चलिए ड्राइंग हॉल है आपका, ये रूम नंबर वन और ये रूम नंबर टू। तो एक जनरल लेआउट बना रहा हूं मैं। अभी मैं वाटर क्लोजेट के डिस्चार्ज को कंसीडर नहीं कर रहा यहाँ पर, मैं केवल और केवल सलेज जो जो आपके फ्लोर से, आपके बाथरूम से जो ओरिजिनेट हो रहा है, वाटर क्लोजेट को मैं कंसीडर नहीं कर रहा। तो रूम वन में आपको अगर कोई ट्रैप लगाना है किसी तरह के डिस्चार्ज को कलेक्ट करने के लिए, तो आपने मान के चलिए एक यहाँ पर नानी ट्रैप लगा रखा है। इसी तरीके से इस रूम के लिए आपने एक नानी ट्रैप यहाँ लगा रखा है। बाथरूम्स में, बाथरूम से आपने देखा तो यहाँ बाथरूम्स में आपने इस तरह का नानी ट्रैप लगा रखा है इन दोनों में, और इनकी फिटिंग्स को इस तरह से कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है, इनकी फिटिंग्स को आपने इस तरह से कनेक्ट किया हुआ है। आप आगे गए और इसी तरह से हम यहाँ पर किचन में भी एक ट्रैप लगा के और इस फिटिंग को हमने आगे कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो ओवरऑल ऐसा ये केवल एक पाइप है, ऐसे कई पाइप्स आकर एक जगह इकट्ठा हो सकते हैं अलग अलग जगह से। फॉर एग्जांपल कि आपने हॉल का जो है यहाँ लगा रखा है, तो यहाँ से एक पाइप जो है आगे जाएगा वेस्ट पाइप, और इस वेस्ट पाइप को आपने फिर से यहाँ कनेक्ट कर दिया। इसी तरीके से इस बाथरूम्स में जो वाटर क्लोजेट लगे हुए हैं, वाटर क्लोजेट का जो पाइप है वो भी इनके पैरेलल चला हुआ है, एक यहाँ से चला हुआ है, एक यहाँ से चला हुआ है, और इस तरह से आपने देखा यहाँ पर कि कई पाइप्स एक जगह आके मिल गए हैं जो कि वेस्ट को कैरी करके बाहर लेके आ रहे हैं, ठीक है। तो अब इन सारे पाइप्स को हमने एक कॉमन, कॉमन ट्रैप से कनेक्ट कर दिया, एक कॉमन ट्रैप से कनेक्ट कर दिया जो फाइनली इसको आगे जाके मैनहोल में या सीवर से जाके कनेक्ट करेगा। बट पहले, उससे पहले हमको और देखना होगा। तो अभी तो हम यहाँ क्या कह रहे हैं कि हमने केवल एक पर्टिकुलर बिल्डिंग से जो जितना भी ओरिजिनेट हो रहा है सीवेज, अलग-अलग पाइप्स को एक कॉमन किस में कनेक्ट कर दिया है, एक ट्रैप में कनेक्ट कर दिया है, जिसको हम बोलेंगे यहाँ पर, जिसको हम बोल रहे हैं यहाँ पर गली ट्रैप, ठीक है। और ये एक्चुअली बाहर किसी वॉल पे लगाया जाता है या किसी मैसनरी चैम्बर में लगाया जाता है, ठीक है, जिसमें आके सारे जितने भी, जैसे यहाँ पर देख रहे हैं आपको, यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पर अलग-अलग तरह के जो पाइप्स हैं वो कनेक्ट हो रहे हैं और एक कॉमन एक ट्रैप में आके कलेक्ट हो रहे हैं। एक ट्रैप है जो आपको नजर आ रहा है, यहाँ ग्रेटिंग्स हैं, जालियां बनी हुई हैं, किसी भी तरह की लार्ज इंप्योरिटीज ना गिरे। और उसके बाद में यहाँ से फिर एक ट्रैप लग के और इसको आगे कैरी किया गया है, ठीक है। ये इस तरह का डायग्राम बना हुआ है। तो किसी वॉल में हम इसको फिट कर देते हैं या किसी मैसोनरी स्ट्रक्चर में इसको फिट कर देते हैं, तो इसको बोलते हैं हम गली ट्रैप। अब इसको जब हम कनेक्ट करेंगे तो आगे चलकर या तो हम किसी मैनहोल से कनेक्ट कर देंगे, क्योंकि इसके बाद में मेन सीवर से कनेक्ट करने के लिए हम इंटरसेप्टिंग ट्रैप को यूज करेंगे। तो जो इंटरसेप्टिंग ट्रैप होगा वो आपका लास्ट ट्रैप होगा House Drainage System का। तो देखें इसमें एक बार, these are the special type of traps which disconnect sullage drain collect from the bathrooms and kitchens from the main drainage system, ठीक है। इसी तरीके से it either made of stoneware और कास्ट आयरन, किसका बना होता है ये, stoneware and cast iron का। The stoneware gully trap is of square section, जो स्टोनवेयर का बना होता है उसका जो सेक्शन होता है वो स्क्वायर होता है और उस पर कास्ट आयरन की ग्रेटिंग्स लगी होती हैं, जालियां लगी होती हैं। Square section at top on which CI cast iron gratings are fitted, ठीक है। इसी तरीके से एक cast iron gully trap is circular in section, is circular in section. तो जो कास्ट आयरन का जो ट्रैप बनेगा वो सर्कुलर होगा सेक्शन पे टॉप पर, और जो, अ, <laughs> यहाँ पर बात करें हम स्टोन वेयर, अ, ट्रैप की, तो स्टोन वेयर ट्रैप का जो सेक्शन होगा टॉप पर वो कैसा होगा, स्क्वायर होगा। क्लियर। तो this is all about the gully trap. Now intercepting track, intercepting track जो होता है ये फाइनली जितना भी आपने डिस्चार्ज कलेक्ट किया बिल्डिंग से उसको फाइनली आपको कहाँ पहुंचाना है, सीवर में पहुंचाना है। तो सीवर से कनेक्ट करने के कनेक्ट करने से पहले हम क्या करते हैं, इंटरसेप्टिंग क्या लगाते हैं, ट्रैप लगाते हैं। तो this is a special type of trap provided at the junction of house drain, at the junction of house drain. Number of house drains यहाँ आके कनेक्ट हो जाएंगे। ये एक मैन होल आपने बना रखा है, इस मैन होल्स में आके कई सारे हाउस ड्रेन्स जो है कनेक्ट हो जाएंगे, रेन वाटर डिस्चार्ज भी यहाँ पे आ जाएगा। अब मेनली जो आपको यहाँ नजर आ रहा है लास्ट में, क्योंकि इसके बाद तो क्या आ रहा है, इसके बाद तो यहाँ पे जो मेन सीवर है वो आ जाएगा, पब्लिक सीवर जो है वो कनेक्ट करना है। तो ये हाउस ड्रेन है और इस हाउस ड्रेन से कनेक्ट करने के लिए हमने क्या कर दिया है, यहाँ पर हाउस ड्रेन और पब्लिक सीवर को कनेक्ट करने के लिए बीच में एक हमने ट्रैप लगाया हुआ है, ट्रैप लगाया हुआ है। इस ट्रैप को हम बोलते हैं इंटरसेप्टिंग ट्रैप। और सिंपल सी बात है कि इंटरसेप्टिंग ट्रैप जो होगा वो सीवर से जो फाउल गैसेज रिलीज हो रही हैं उसको प्रिवेंट करेगा, उसकी एंट्री को प्रिवेंट करेगा। तो हमने हर जगह पर इस तरह के ट्रैप्स प्रोवाइड किए हैं जिससे कि हम किसी भी तरीके से गैसेस की जो एंट्री है उसको प्रिवेंट कर सकें। पहले आपने इंटरसेप्टिंग लगाया हाउस सीवर पे, ओ सॉरी पब्लिक सीवर पे, उसके बाद में आपने सारे जितने भी आपके वेस्ट पाइप्स आए उनको एक कॉमन ट्रैप में कनेक्ट कर दिया, उसको आपने गली ट्रैप बोल दिया है। घर में जाके आपने अलग अलग रूम्स में अलग अलग एक्टिविटीज़ से जहाँ से वेस्ट ओरिजिनेट हो रहा है उनके लिए आपने यहाँ पर फ्लोर या नानी ट्रैप यूज किया है। तो इस तरह से आपने ट्रैप की असेंबली की है। So this is it is thus provided in the last manhole of the house drainage system. तो लास्ट मैनहोल में आप इसको क्या करेंगे, प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि इसके बाद ये पब्लिक सीवर या सेप्टिक टैंक से कनेक्ट हो जाएगा। It has a water seal of 100 mm। इसमें जो वाटर सील है वो 100 mm की होती है, to prevent the entry of sewer gases from the public sewer line. Simple सी बात है। तो आपको बस इतना पता होना चाहिए कि इनका फंक्शन क्या है, कहां पर इनको लगाया गया है, ठीक है। तो this is all about the intercepting trap. Now grease trap. Grease trap जो है एक्चुअली आपको पता है जो सीवेज होता है उसमें ऑयली फैटी एसिड्स होते हैं, ऑयल्स होते हैं, ग्रीस होते हैं, तो इनको सेपरेट करना होता है क्योंकि ये जो ऑयल और फैटी एसिड्स हैं ये फर्दर डाइजेशन या फर्दर ट्रीटमेंट को क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं। तो बेसिकली इनको ट्रैप करने के लिए हम क्या करते हैं कि यहाँ पर एक large area, large rectangular trap provide करते हैं जिसमें टी एंड होता है। आउटलेट वाला जो पाइप होगा वो हमेशा इस तरह से बेंट पाइप होगा या फिर टी होगा, ठीक है। यहां से इनलेट से एक लार्ज एरिया में क्या होता है, सीवेज ड्रॉप होता है। इनलेट से एक लार्ज एरिया में सीवेज ड्रॉप होगा और जैसे ही लार्ज एरिया में सीवेज ड्रॉप होगा तो उसकी जो फ्लो वेलोसिटी है वो रिड्यूस हो जाएगी। तो फ्लो वेलोसिटी जब रिड्यूस होगी तो यहाँ पर जो ऑयल और ग्रीस है और फैटी एसिड्स हैं वो सेपरेट होंगे और, और सरफेस ऑफ सीवेज पर क्या करने लग जाएंगे, इस ट्रैप में सरफेस ऑफ सीवेज पे ये फ्लोट करने लग जाएंगे, जिनको हम मैनुअली या मैकेनिकली क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं।
ठीक है, तो इस ट्रैप को हम बोलेंगे grease trap. Such trap are used only in large hotels, restaurants और industries where large quantity of oily waste are expected to enter the water flow. ठीक है, तो जहां पर हमको ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा ऑयली या फैटी या कुछ इस तरह का ग्रीस मटेरियल एंट्री कर रहा है सीवेज के साथ में, तो वहां पर हमको क्या करना होगा, पहले एक ग्रीस ट्रैप को भी लगाना पड़ेगा, जिससे हम इसको क्या कर सकें, सेपरेट कर सकें सीवेज से। अदरवाइज ये फर्दर ट्रीटमेंट को क्या करेगा, अफेक्ट करेगा। A grease trap is either a masonry or cast iron chamber with a bent pipe or T pipe at the outlet end. Outlet end पे या तो बेंट पाइप लगा होगा या क्या लगा होगा, टी पाइप लगा होगा, जिससे, और यहाँ पर बात समझने वाली बात यह है कि केवल इसका एरिया बढ़ा दिया जाता है, जिससे कि जो फ्लो वेलोसिटी है वो क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी। टर्बुलेंस क्रिएट होगा जब सीवेज इसमें ड्रॉप होगा, तो टर्बुलेंस, बेसिकली टर्बुलेंस से ये जो ऑयल और ग्रीस है वो सेपरेट हो जाएगा किससे, सीवेज से, और उसको वहाँ पर हम सेपरेटली मैनुअली क्या करेंगे, सेपरेट कर लेंगे। हालांकि इनके अभी सिस्टम्स आ चुके हैं। चलिए, तो नेक्स्ट है, next component that is sanitary fitting. तो आप इनके साथ काफ़ी फैमिलियर हैं, आप इनको लगभग जानते हैं, बट और एक, एक बार देखेंगे कि क्या-क्या Sanitary Fittings में लगा होता है। तो following are the different type of sanitary fittings commonly used in buildings for efficient collection and removal of waste water to the house drain. ठीक है, तो कलेक्शन और वेस्ट वाटर के रिमूवल के लिए हम काफ़ी सारी Sanitary Fittings को यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल वॉश बेसिन्स हैं, सिंक्स हैं, बाथ ट्यूब्स हैं, बाथ टब्स जिनको बोलते हैं, वाटर क्लोजेट्स हैं, यूरिनल्स हैं, फ्लशिंग सिस्टम्स हैं। ये क्या है, यहाँ पर कुछ Sanitary Fittings हैं। तो चलिए एक एक करके डिस्कस करते हैं यहाँ पर। सबसे पहले वॉश बेसिन्स। तो वॉश बेसिन्स एक्चुअली क्या है यहाँ पर, जैसा कि आप फैमिलियर हैं साथ में वॉश बेसिन के साथ में, तो हाथ वगैरह धोने के लिए जो आप कलेक्शन यूनिट बनाते हैं या लगाते हैं उसको वॉश बेसिन बोलते हैं, बाथरूम्स वगैरह के सामने। एक्चुअली दो तरह का होता है। अगर हम बात करें यहाँ पर तो वॉश बेसिन जो है दो तरह के हैं, एक वॉल माउंटेड है और एक पेडेस्टल टाइप है। वॉल माउंटेड और पेडेस्टल टाइप क्या होता है पहले उसको समझेंगे। तो wash basin are usually made of made of a pottery, porcelain ware, porcelain, enamelled cast iron, pre stress steel and plastic. ठीक है, तो अलग अलग मटेरियल से यहाँ पर आपको बनी हुई वॉश बेसिन्स मिलेंगी। अब ये वॉश बेसिन्स जो हैं ये दो तरह की आपने बोली यहाँ पर, वॉल माउंटेड हो गई एक तो, और एक हो गई पेडेस्टल। तो वॉल माउंटेड क्या है, जैसे आपने देखा होगा, आ, मैं डायग्राम बनाने की कोशिश करता हूँ। मान के चलिए एक ये क्या है, वॉल है, तो इस वॉल से हम यहाँ पर एक प्रोजेक्टेड क्या करेंगे, इस वॉल से निकले हुए यहाँ पर हमने क्या किया है, इसमें फास्टनर यूज किए हैं। फास्टनर यूज करके यहाँ पर हम वॉश बेसिन को प्रोवाइड कर देते हैं इसके ऊपर। इन फास्टनर्स के ऊपर आपने क्या कर दिया, एक वॉश बेसिन प्रोवाइड कर दिया। वॉश बेसिन की अगर हम कलेक्शन की बात करें, जो बाउल है वो ओवल शेप का होता है, यहाँ पर ट्रैप लगा होगा, सॉरी टैप लगा होगा, ये नल है जहां से पानी आएगा, और ये जो बाउल शेप, बाउल शेप जो या ओवल शेप जो बाउल है उससे यहाँ पर डिस्चार्ज पाइप लगा होगा जो कि ट्रैप से कनेक्ट होगा, और फिर फाइनली इसको हम वेस्ट पाइप से कनेक्ट कर देंगे। तो ये है वॉल माउंटेड। वॉल माउंटेड के अलावा एक होता है पेडेस्टल। तो पेडेस्टल के लिए पहले हम क्या करते हैं, एक राइज स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो पहले हमने एक स्ट्रक्चर बनाया यहाँ पर, इस तरह का हमने एक पहले स्ट्रक्चर बनाया, पेडेस्टल बनाया, और इस पेडेस्टल पे हम क्या करते हैं, फिर इस पेडेस्टल पे हम यहाँ पर इसमें यहाँ पर हम वॉश बेसिन को बनाएंगे। इसमें तो फास्टनर की मदद से इसको होल्ड किया हुआ है, और जो पेडेस्टल टाइप है, इस पेडेस्टल टाइप में हमने एक तरह से मान लीजिए कि यहाँ पर एक पेडेस्टल बनाया, एक राइज्ड स्ट्रक्चर बनाया, उसके ऊपर फिर हमने वॉश बेसिन को लगाया। यहाँ पर हो सकता है कि यहाँ पर आपने फिर इस तरह से नल लगा के इसको ऑपरेशन में, और यहाँ पर वही कंसर्न है कि ट्रैप लगा होगा नीचे कलेक्शन के लिए, और फिर उसको हम वेस्ट पाइप से कनेक्ट कर देंगे। तो ये दो तरह की होती है। The wall mounted wash basin is an ordinary wash basin mounted on bracket fixed on wall, while a pedestal type wash basin is mounted on pedestal rising from the wall. ठीक है, तो ओवरऑल ये दो तरह के क्या है आपके वॉश बेसिन हैं। चलिए next, bath tubes. Bath tubes generally आपने देखे हैं, जिनमें जनरली लोग नहाते हैं। एक छोटा बोल सकते हैं, छोटा स्विमिंग पूल टाइप बोल सकते हैं, हालांकि स्विमिंग पूल तो नहीं बोलेंगे, एक सिंपल सा एक आदमी से थोड़ा सा बड़ा यहाँ पर ट्यूब होगा, टब होगा, और उस टब में पानी भर के लोग नहाते हैं। तो उसका क्या स्ट्रक्चर है उसी की बात कर रहे हैं हम। Bath tubes are usually made up of iron और steel coated with enamel, enamelled porcelain और ऑफ प्लास्टिक मटेरियल। अलग अलग तरीके से अलग अलग मटेरियल से बनकर बना हो सकता है। Now they may also be made of cast iron, cast in situ concrete finished with marble chips और टेराजो। मतलब ये ऑन सिटू कास्ट भी की जा सकती है, किससे, कंक्रीट से, और उनकी फ्लोरिंग को स्मूथ करने के लिए यहाँ पर मार्बल चिप्स और टेराजो फ्लोरिंग का यूज कर सकते हैं, टेराजो का।
Now it has a length varying from 1.7 meter to 1.85 meter, width 0.7 to seven point, uh, 0.75 meter and depth near the waste pipe. जहां से वेस्ट पाइप ओरिजिनेट होगा वहां पर हम डेप्थ थोड़ा कम रखेंगे और ये होगा आपका 0.43 मीटर टू 0.45 मीटर। विथ ओवरऑल हाइट की अगर हम बात करें तो इसकी जो ओवरऑल हाइट होगी 0.58 टू 0.6 मीटर। ये इसकी कुछ डायमेंशंस हैं, हालांकि बहुत ही रेयर है कि इनमें से क्वेश्चन पूछा जाए, ठीक है। It is provided with outlet and overflow pipe usually of 40 mm diameter, तो ये जरूर पूछा जा सकता है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखेंगे इसको। Now a trap with proper water seal is used at the outlet. तो जितने भी आपके Sanitary Fittings हैं उन सब में हम एक ट्रैप यूज जरूर करेंगे, ठीक है, ट्रैप जरूर लगाएंगे जिससे कि हम एंट्री ऑफ फॉल गैसेस को क्या कर सकें, प्रिवेंट कर सकें। This is the specification of bathtubs. Now water closet. Water closets are designed to receive and discharge human excreta directly from the person using it. ठीक है, तो ऑब्वियसली आप वाटर क्लोजेट के बारे में भी बहुत अच्छे से जानते हैं, बट ये तीन तरह की होती हैं, यूरोपियन वेस्ट या वेस्टर्न टाइप भी बोल सकते हैं, या यूरोपियन टाइप वाटर क्लोजेट जिसको हम कमोड भी बोलते हैं। इसका दूसरा नाम क्या है, कमोड। तो क्वेश्चन ये बन सकता है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि पूछा जा सकता है कि भाई कमोड किस तरह की वाटर क्लोजेट को बोला जाता है, वेस्टर्न टाइप, इंडियन टाइप और एंग्लो इंडियन टाइप। तो जो कमोड है वो वेस्टर्न टाइप की वाटर क्लोजेट को हम क्या बोलते हैं, कमोड बोलते हैं। Now the effluence is connected to the soil pipe by means of suitable trap. Obviously यहां से जो डिस्चार्ज होगा ह्यूमन एक्सक्रीटा डिस्चार्ज है और इसको हम कैरी करेंगे किसमें, सॉइल पाइप में। तो पहले हम एक सूटेबल ट्रैप लगाएंगे जो नेसेसरी है और उसके बाद उसको सॉइल पाइप से कनेक्ट कर देंगे। It is usually connected to a flushing system. Obviously यहाँ जो, अ, वेस्ट आएगा उसको डिस्चार्ज करने के लिए हाई प्रेशर के लिए, हाई प्रेशर के साथ डिस्चार्ज करने के लिए हम यहाँ पर एक फ्लशिंग सिस्टम भी यूज करेंगे, ठीक है, to flush the closet and discharge the human excreta to the soil pipe. Now water closets are of the three types. पहला कौन सा है, यूरोपियन, दूसरा है इंडियन और तीसरा है एंडो, एंग्लो इंडियन, ठीक है। तो तीन तरह का ये होता है। जनरल स्पेसिफिकेशन अलग-अलग तरीके से होते हैं, अलग-अलग साइज में अवेलेबल होते हैं। Now फ्लशिंग सिस्टम, तो फ्लशिंग सिस्टम क्या है, इसका कितना प्रेशर या कितना वाटर है इसमें हम मेंटेन कर सकते हैं। तो फ्लशिंग सिस्टम देखिए, flushing systems are used for flushing out the water closets and urinals, ठीक है, जो यूरिनल्स हैं, वाटर क्लोजेट्स हैं, उनको फ्लश करने के लिए फ्लशिंग सिस्टम्स हम यूज करते हैं। These are the water box, इनमें पानी भरा होता है और एक प्रेशर, प्रेशर के साथ में जैसे ही हम इसको ओपन करते हैं तो फ्लशिंग सिस्टम से जो पानी है एक प्रेशर के साथ में यहाँ से रिलीज होता है और जो वाटर क्लोजेट है उसमें जो, अ, वेस्ट है उसको इस साथ में डिस्चार्ज करके ले जाता है। Now Earlier from the Indian type water closet, cast iron flushing system was normally used fixed at 2 meter. 2 metre height पे इनको फिक्स किया जाता था, फ्लो लेवल से 2 मीटर हाइट पे इसको फिक्स किया जाता था। लेकिन now it is a low level flushing system of capacity 10 to 12 litres. याद रखेंगे कैपेसिटी क्या है फ्लशिंग सिस्टम की, 10 to 12 12 litres fixed at about 60 centimetre above the floor level is being used for the all type of water closet. तो सभी तरह की वाटर क्लोजेट्स के लिए आजकल साठ सेंटीमीटर फ्लो लेवल से ऊपर और 10 से 12 लीटर का एक पानी का बॉक्स या फ्लशिंग सिस्टम हम ये यूज़ करेंगे, जो कि हर तरह की वाटर क्लोजेट के लिए सूटेबल होगा। Clear? These flushing systems are made of porcelain, PVC, give decent look and operated very easily by simple turning handle. तो ये सब कुछ आपको पता है कि फ्लशिंग सिस्टम को आप किस तरह से यूज़ करते हैं। तो एक टर्निंग हैंडल होता है, कुछ में बटन्स होते हैं, कुछ में प्रेसिंग कीज होती हैं, उनको प्रेस करके आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, now this is the last point, testing of building drainage. Building drainage system को आप किस तरह से टेस्ट करेंगे? टेस्ट का मतलब है कि जो आपने पाइप्स यहाँ पर कनेक्ट किए हैं, जो भी ट्रैप्स आपने यूज़ किए हैं, तो इन पाइप्स में किसी तरह का ऑब्स्ट्रक्शन है, ये कम्प्लीटली ओपन है या नहीं है, इसके अलावा इनमें किसी तरह का लीकेज है या नहीं है, उन सबको चेक करने के लिए हम कुछ टेस्ट कंडक्ट करते हैं। जैसे बॉल टेस्ट हो गया है, वाटर प्रेशर टेस्ट हो गया है, एयर एयर प्रेशर टेस्ट हो गया है एंड स्मोक टेस्ट हो गया है। तो बेसिकली बॉल टेस्ट जो है, केवल इनके बारे में हम थोड़ा देखेंगे। बॉल टेस्ट जो है, पहली बात जो इंपॉर्टेंट कंसर्न है कि ये लीकेज को चेक करने के लिए यूज नहीं किया जाता, लीकेज यहां से पता नहीं किया जाता। जो लीकेज है, do not use to check leakage. Leakage को चेक करने के लिए बॉल टेस्ट हम यूज नहीं करते। बॉल टेस्ट जो है, हम यहां पर पाइपलाइन कंप्लीटली ओपन है और उनके ग्रेडियंट को चेक करने के लिए एक तो हम इसके ऑब्स्ट्रक्शन को चेक करेंगे, ऑब्स्ट्रक्शन को कि किसी तरह का कोई ऑब्स्ट्रक्शन तो नहीं है फ्लो में, कहीं कोई मटेरियल डिपॉजिट तो नहीं हो रहा है किसी वजह से। तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि एक एंड से हम बॉल को एंट्री करते हैं और आउटलेट, जो आउटलेट एंड है उस पर कलेक्ट करने की कोशिश करते हैं। अगर बॉल कंप्लीटली रोल होके और आउटलेट एंड पर पहुंच जाती है तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो <coughs> पाइप है वो कंप्लीटली ओपन है, किसी तरह का ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है और उसका ग्रेडियंट भी क्या है, प्रॉपर है। तो ये ग्रेडियंट और ऑब्स्ट्रक्शन को चेक करने में आपकी हेल्प करेगा।
बाकी तीनों जो भी हैं यहाँ पर water pressure test, air pressure test और स्मोक टेस्ट, ये तीनों लीकेज को चेक करने के लिए यहाँ पर आप यूज करेंगे। ठीक है, तो वाटर प्रेशर टेस्ट और एयर प्रेशर टेस्ट, देखिए यहाँ पर वाटर प्रेशर टेस्ट में क्या करते हैं हम, जो पूरी प्लम्बिंग अपना जो ड्रेनेज सिस्टम होता है उसको जहां से भी लीक, जो उसके जितने भी कनेक्शन है उनको कम्प्लीटली चेक कर लिया जाता है कि ये कम्प्लीटली अपने लीकेज प्रूफ बना दिया है, मतलब क्लोज किए हुए हैं, जितने भी एंड्स हैं उनको क्लोज कर दिया जाता है। और अब हम यहाँ पर पूरे सिस्टम को थ्री मीटर वाटर हेड के अंडर रखते हैं, मतलब पूरे सिस्टम में पानी भर देते हैं, पूरे सिस्टम में हम पानी भर देते हैं और ऑलमोस्ट हम थ्री मीटर का वाटर हेड यहाँ पर रखते हैं। उसके बाद में पंद्रह मीटर तक, पंद्रह मिनट तक हम इसको छोड़ देते हैं। पंद्रह मिनट बाद देखते हैं जितने भी हमारी जो फिटिंग्स हैं, जितने भी कनेक्शंस हैं उनको चेक करते हैं कि कहीं लीकेज है या नहीं है। तो ये सिंपल सा टेस्ट है। इसमें आपको क्या करना है, आपको ध्यान रखना है कि भाई थ्री मीटर वाटर हेड और पंद्रह मिनट के लिए हम ऐसा करेंगे। उसी तरीके से कि एयर प्रेशर टेस्ट, जो एयर प्रेशर टेस्ट है जहां पर हम वाटर यूज नहीं कर पा रहे तो उस केस में हम एयर प्रेशर टेस्ट को यूज करते हैं। सेम कंसर्न है, बस यहां पर हमको वाटर की जगह क्या यूज करना है, एयर को यूज करना है। हम यहाँ थर्टी फाइव किलो पास्कल का एयर प्रेशर जनरेट करेंगे और प्रेशर ड्रॉप को चेक करेंगे कि भाई प्रेशर ड्रॉप हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो अगर प्रेशर ड्रॉप होगा तो ऑब्वियसली हम मान के चलेंगे कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कहीं ना कहीं लीकेज हो रखा है। नेक्स्ट, कई जगह ऐसी होती हैं प्लम्बिंग सिस्टम में या House Drainage System में, कई जगह ऐसी होती हैं जहां पर वाटर या एयर, एयर टेस्ट से हमको लीकेज का पता नहीं लग पाता। जैसे मान के चलिए ऐसी कोई लोकेशन है जहां पर आप देख नहीं सकते कि यहां से वाटर लीक कर रहा है या एयर रिलीज हो रही है। इस तरह से आपको अगर पता नहीं लग पा रहा है तो हम क्या करते हैं, यहाँ स्मोक टेस्ट करते हैं। स्मोक, यहाँ पर एक स्मोक को 0.3 किलो पास्कल के साथ में फ्लो करते हैं। 0.3 किलो पास्कल के साथ में हम यहाँ पर कंप्लीटली क्लोज जो प्लम्बिंग, प्लम्बिंग सिस्टम है या फिर जो अपना House Drainage System है, कंप्लीटली क्लोज सिस्टम में हम 0.3 किलो पास्कल के रेस्पेक्ट में यहाँ पर स्मोक को क्या करते हैं, यहाँ रिलीज करते हैं, इसमें अप्लाई करते हैं। और जैसे ही स्मोक फ्लो होगा और कहीं से भी वो लीक है, अगर इस तरह का लीकेज है जहां पर आपको पता नहीं कर पा रहे तो वहां से स्मोक जो है रिलीज होने लग जाएगी और आपको डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट से वो दिखाई देने लग जाएगी, भाई यहाँ यहाँ इन इन पॉइंट से आपके ये जो स्मोक है वो रिलीज हो रही है। तो these are the test for the house drainage system. Directly आपको पहली बात तो नाम पता होना चाहिए। दूसरा क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि कौन सा टेस्ट लीकेज के लिए या लीकेज को चेक करने के लिए यूज़ नहीं किया जाता, तो बॉल टेस्ट जो है हम लीकेज के लिए यूज़ नहीं करते हैं।
इसके अलावा और तीन टेस्ट हैं जिनसे हम लीकेज का पता करते हैं। स्मोक टेस्ट कहाँ यूज की जाएगी? जहाँ पर हम आसानी से ये फाइंड आउट नहीं कर पाए कि कहाँ पर लीकेज है, वाटर टेस्ट और एयर टेस्ट की मदद से। So guys, this is all about the house drainage system. I hope कि ये लेक्चर आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, बेनिफिशियल रहेगा। So thank you so much, keep watching it.